हालो फ्रेंड्स मेरा नाम है निखिल और मैं आपको आज सिखाने वाला हूं सर्कुलर वाटर टैंक का डिजाइन एनलाइसे मोडिलिंग आउटू एपलाई लोर्स आल तिंस अबाउट दा सर्कुलर वाटर टैंक तो पहले एक मोडल रेडि कर लेते हैं वाटर टैंक के लिए तो पहले हमको जाना है इस ट्रक्चल विजाड पर वहाँ पर हमको पहले योनिट्स चेंज करनी है योनिट्स अगर तुम चाहो तो इक फिट में ले सकते हो इंच में मिलीमिटर मिटर्स मैं अभी मिटर्स यूज में ले लेता हूं मिटर्स पर क्लिक करके ओके और हम लेते हैं पहले हमको नीचे वाड़ा बोटम का पार्ट है कोलम्स वाड़ा वह रेडि करना है उसके उपर उपर का सूर्पर स्ट्रिक्स रेडि करेंगी जैसे डॉम्स हो गए उसके प्लेट्स संसी ओगे वर्यसर वघ्डी कर कोलम्स वजा सारे रेडि करना है उसके बाद तो पहले कोलम्स रेडि करते है तो यह हमारे स्ट्क्ट्चर है रिवर्स सिलेंडर करकर यह हमको थोड़ा लग भी रहा है कि हमारे कोणम तो चाब लेंग करें पर च्वांटी मिटर की रेडियस भी 5 डिफोल्ट बाइडिफोल्ट 5 ले लेते हैं एंगल 360 डिगरी पर हमको देने सारे कॉलम्स हमको नमबरों बेस रिसाइज करने लेंद पर तो लेंद में अगर हमने 5 नमबरों बेस लिए तो 20 मिटर के जो इसकी लेंद है उसके पांस टुकड़े होंगे अगर प फांस टेना हो इंपूर्ट की मेरे को नीचे वाड़ा पांस मेटर रखना है आगे वाड़ा तीन मेटर दो मेटर जो भी चेंज करना हो यहां पर वैल्यू चेंज करके जैसे 5 ले सकते हो तूफ भी ले सकते हो बस इसका दूटल है वह ठोटल लेंद के बराबर आना सही है वरना यह error सो करेगा तो किलिकोन होते हैं तो हम 44 मिटर का ले लेते हैं पैरिफेरी के अकोर्डिंग भी अगर 18 मिटर तो अभी हम आठ कोलम लेके चलते हैं हमारे तो यह हमारा रेडी है इसमें हमारे आठ कोलम्स दिखा देगा आठ कोलम्स मेरे चाय काउंट कर सकते बर करना चाहूं तो 12345678 फिर क्रोस करना किलिकोन यस अभी हम यह देना चाहते हैं कि हमारे जो यह कोलम्स का सपोर्ट है वह हम कहां पे अपने मोडल में दे विंडो के अं तो 0,0,0 अब यही पर रहने देते हैं इसका आगे यूज आएगा जब हम डॉम वह उपर का स्टक्स इतना भी देंगा उसमें समझारते आगे अच्छे से तब जीरो कोमा जीरो तो हम सेंटर पॉंट पर देते हैं औरीजिन पर किलिकोन ओन के तो यह तुमारा रेडी हो ज यहां से भी देशकते हो वरना शोट्रिक है सिप तबाना और राइट किलिक करना विंडो पर विंडो पर सिप एंड राइट किलिक तो तुमारा विंडो टैब यह व्यू टैब ओपन हो जाए गया से भी चेंज कर सकते हो इसमेट्रिक टोप जूम इन जूम आउट डिस्प कि बॉटम हो गए जिसमें सिर्फ कोलम्स और सर्युक्लर बें दे सकते हैं तो अब अम क्या कर रहे हैं जो बॉटम के बिंच बिंच कर देते क्योंकि नीचे घ्राउंड है तो यहां उनली सपोर्स की रहते तो बॉटम बिंच को सर्फट करके बिलेट कर देंगे ऐसे तो यह हमारा column supported हो गए सारा column supports हो गए circular beams आगे इन पर अब हम उपर का structure में लगाते हैं तो हमको एक dome देना है जो तो हमारा अभी bottom columns जो part वो ready है और हमको dome देना है तो अभी bottom dome देते हैं यह पर surface पर तो मैं तुमको एक बार दिखा देता हूं को बनाना क्या है मेरे पास एक model रेडियर से वाटर टेंग का वह मैं तुमको दिखा देता हूं कि कौन-कौन से जो parts अभी मोडल में बनाने है वाटर टेंग तो यहां तुम देख सकते हो कि columns का part अभी रेडियर अब ना जो एक dome है नेचे वाड़ा bottom dome यह देना है जो इनकलेंड वॉल से यह देनी है उसके बाद यह वर्टिकल वॉल से यह देनी परेजर लिड़ों में यह देना है तो इस सारे part अभी हमको insert करने उसके इंदर तो दिखा तो मैंने तुम दिया है तो वहां पर भी इसको इंपार्ट करते हैं तो पहले हमको जाने है इस टेक्सल विजार्ड में फिर यॉनिट से वह चैंज करने है सेलेक्ट यॉनिट पर किलिक करके मिटर पर ओके दो भी से वह सारे मिलते हैं तो से तो मुझेश करनाए डबल टाम करने के बाद को गयां से जो हुआए मेटर अपने ज्यादे रखना तो वह इंदर तो वह डामेटर इसमें लिखना है तो टैन मिटर हो गया डामेटर लिखना है फाइव टाम्स टू टैन कि जो डामेटर वह हमको जादा रखना पड़ेगा क्योंकि जो डॉम होता है या कैप होती है वह सर्फ अपने एक इस्पेर का कोई कट सेक्शन कोई भी हमने सेक्शन कट या तो वह न आसवाद को बोलते हैं कि को तो उसका दियमेटर मेंसा वे स्पेरिक ऑना चाहिए तो यहां पर ले ले लेते हैं 15 बहुत है फिर हम से पूसरा है डिवीजन लाटिटूड जो उसके सेंटर पॉइंचे की तरफ तो परिफेरी पर क्या उसको बोलता है एंगल देखु तो यह तुमको दिख जाएगा देगा यहां पर हमारा पहला कॉलम जा रहा हो नीचे इस वाले नोट से नीचे दूसरा इस से तीसरा तो ऐसे सोण सारे आट निचे पे नीचे जा रहा होंगे प्रोजक्स फिर क्लिक करना यस हमको रॉइफरेंस पॉइंट उटाना पढ़ेगा कि हमको कौन से पॉइंट के अकॉडिंग यहां पर इसको स्टेविलिस करने है तो मारा भी यह पॉइंट हम ले लेते हैं फिर तो यहां पर रख लोगे तो तुमारे इस प्लेन पर हमको डॉम देदेगा तो इस पर क्लिक करना यह तुमको अपने आप ओडिनेट देगा यहां पर यहां पर देख सकते हैं यहां पर तुमारे प्लेट्स अपने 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 ले लेता है तो इसमें को प्लेट्स देने की कोई ज़रत नहीं है अभी यह जो डिविजन से मैं दिखा देता हूं जो लोंगिटूड है वह एसा होता है यहां से पैरि फैरि पर यह सारे हमारे लोंगिटूड के पार्ट यह जो यह उन में बसक्राइबुगों से करें और नीचे आता जाता है तो अम बने जो लेडिविजन उसमें बाइदूपौन टैन निविजन थे तो तुम गिन बी सक तो इसमें को दुबार हावापिश मेंटर करने है मेटर करने के लिआ है इसमें लहें जो पाइट है कि जो पाइट उसका जो बॉटम जो टामेटर होगा ओब आज जादा होगा तो लैंगेंट अंक त्api तो स्टार्ट रेडियस तो स्टार्ट रेडियस अपनी वही जो कॉलम्स में ने दी थी 5 मिटर की और एंड रेडियस हम थोड़ा ज्यादा लेंगे तो 8 मिटर ले लेते हैं तो हमको लैंड के अ कि रेक्ष कितने डिविजन कितने दे ने ऐक ही दे देते हैं कोई दिकथ नहीं है पारी फिरी पे ले लेते हैं आट प्रक्राद रएयक्षक के लिए ताहरे के दामारे लेंट फर्णह से लिए चाहिए लेगा तो इसका मतलब चैंब किस तरफ इंक्रीज जोना चाहिए तो स्टार्ट जीलो से करेंगे वन की तरफ जाएंगे तो वाई डारेक्शन रोगा और वह देना भी है वर्टिकल डारेक्शन में हमको इंक्रीज करने जो डामेटर है इसका चलेंटर पोर्शन का तो अप्लाइ करना इस पर तो यह तुमको दिखा देगे तो यह मौडल हमको इसके बॉटम पे देना तो करना यह तो पर किलिक वॉपिस रेफेर्स पर लेकोर्ड ये करना न कि या दर्वाड़ा पॉइंट इफ्टाना कि है दो यो किकरना तो लैट से सैकेंड नौट पे किलिक करना से इसको तोड़ा सबस्क्राइब से तोड़ा उपर मूह करते हैं तो यह आजाएगा लैप पॉइंट से से क्लिक करना तब लिए तुम्हारा सही आएगा वर्णा करता है तो यह स्टक्चर अब तुम्हारा सही आ रहा है अगर तुमने कोई भी मिस्टेक करें इसके अंदर तो तुम्हारा जो यह नोड है वह आगे पीछे हो जाएगा यह स्टक्चर बाहर निकल सकता है तुम्हारा इंप्लाइं प्लेट का तो इसका अच्छी दिया नहीं मैं दुबार बदा रहता हूं अगर इसका व्यू चेंज करेंगे वापिस लूपी जाकर हमने साइड लिया तो फ्रंट व्यू ले लिया तो में पहला दूसरा तीसरा चोहता पांस नोड आ रहे हैं और हमने जब जो में जाकर मैं दुबार बना जाता हूं डेमो के लिए इस में गए सेलेक्ट यूनिट पर जाकर मेंटर पर क्लिक करा होके मोडल हमारा प्रेट सॉलिड सल्फ लेट वाला शेंडर का पॉर्शन पाइ यह रहा तुमारा फ्रंट यू ठीक है यह तुमारा फ्रंट यू लगबक वैसा ही है जैड अपना पार की तरफ आ रहा है वाई उपपर एक्स चेड़ क्योंकि जब मारा ग्लोबल इसके अंदर है वो भी इसमें सेम है एक्स इदर वाई उपपर जैड बार की ओर तो हमारे नोड हमको बोटम के सीदे सीदे दिखाए दें तो जम मैं इस पर करूंगा कि रोस करने के बाद किलिको नियस रेफ्रेंस पॉन उटाने तो यहां पर वही वही नोड वापेस दिखेंगे वन टूट थी फोर फाइव तो इस पर ऐसे हमको लेना है कि हमारे जो इस्ट्रक्स हुआ तो मोडल जो बाहर निकल जाएगा यह स्ट्रक्टर बाहर आ गया तो फिर कोई फायदा निया बनाने तो मैं क्रोश कर देता हूं हमने दे पहले दिया तो यह हमारा मोडल है 3D में देख सकते हैं तो अभी इतना पार्ट हमारे रेडी हो चुका है अब हमको यहां पर कि स्ट grrr 53 उैसे यहां पे कोलं से तो उने फ्रेंट रहा उसके बादाब को वर्टिकल वोल स्टेनी के दर तो इसटरनी जाना है में और ऐगत व्याडरी संदार मीं करना है वाटर एयुणिट में जाना है मि ऐनप्र टरत इनलें फिस्तिक विस्के लिंग को सरफिस लेना पड़ेगा लेंद हम ले लेते हैं 10 मिटर के लिए अब हमको स्टार्ट रेडियस और एंड रेडियस वही देना है जहां पर हमने इंक्लाइंट जो प्लेटे दी थी उनकी रेडियस एंड करिती हुंही से हमको start करना है तो end हमने कर रहा था 8 मिटर पे तो 8 मिटर फे इसका start देना है और 8 मिटर फे का end देना है क्योंकि radius constant है ना चाहिए cylindrical body का परिफेर पर हमारा 8 चल रहा था वही चलाने देना है और length के along 1 रख लेना कोई दिकत नहीं है हमको जो देना इसकी जो longitudinal axis है वह वाई होनी चाहिए क्योंकि वर्टिकल की तरफ हमको जो यह वह देना है cylindrical surface तो य के अंदर ही हमको 0 और 1 रखने है बागी सब 0 0 होना चाहिए इसका मतलब यह axis का मतलब कि किस direction में हमको क्लिक करना यह वापस से reference mode लेना है तो यह पॉंट ले लेते हैं किलिक ओन ओके फिर हम थोड़ा राइट कर से राइट क्लिक करके इसको तोड़ा उपर नीचे करके यहां पर हमारा आईसोमेट्रिक बनाएंगे हमको इस नोड़ पर प्लिक करना कि तो किलिक करना फिर ओके पर क्रेंट्रियर लेट मिए इसकी है राइट क्लिक करूं पूर पोर्शन देना उपर कि और सर्कूलर बिंस देम हैं यहां पर ओर यहां पर त्टेन मोड करने मोडल रेडि हो जाएगा है तो हम जाते इस ट्रक्सर गिजाड़ में अपिस डॉम देना है तो सेम काम प्रोसीजर सेम वह ही है सेलेक्ट यूनिट मीटर हो के ट्रस्ट मेंबर में सर्फेस मोडल स्पैरिकल सर्फेस से डबल किल्क करना कैप देना है बेस डियामेटर इस चल रहे तो 8 का डामेटर होगे 16 कि 20 ही ले सकते हो कोई दिक्कत नहीं है थोड़ा ज्यादा करना चाहो 25 23 जो भी डिविजन्स लेंग्विटूड लोंगिटूड में एट रखना है एपलाई करना तो यह तुमारा इतनी हाइट का डोम आजा है इतना सफिचेंट है इस पर क्रोक्स करना यस रेफ्रेंस पॉंट आपश्य लेना है हम रेफ्रेंस पॉंट इसका यह ले लेते हैं इसके बाद किलिको नौक के एंड इस पे स्टेबलेस कर दें इस पॉंट पर तो यह तुमारा पूरा सर्कुलर टैंक अभी रेड़ी है सिर्कुलर बेंस बचेंगे तो अब हम सर्कुलर बीम देते हैं तो सर्कुलर बीम देने के लिए सिंपल तरीका है या तो आड़ बीम पर कर लो या फिर तुम चाहो तो सर्कुलर बीम का ओप्शन आता है इस ट्रॉक्टर बीजाड़ा में जाना इस फाइल्स पर जाका सेलेक्ट यूनिट में रखकर ओके लिखे चाहिए फ्रेंव मोडल्स पर ये रा महारा विफे ओस और खरते मेंद रेडियास हमारा कि इटमेंट्र का Ultra a एंगल्ऱ 360 पेरिफेरी का लोंग गोई 8 8 मिटर को होगया श्रकुलर भीम एप लाए यह तो इसको करा क्रोस यस पिर हमको रेफ्रेंस पॉंट लेना है हमने यह रेफ्रेंस पॉंट ले लिए ओके थोड़ा सा व्यू चेंज करना है अब हम फ्रेंट व्यू लेकर चेक करेंगे इसको फ्रेंट व्यू लिया फिर थोड़ा सा अब डाउन करके राइट कर से यह वाला पॉंट मिलेगा इस पर क्लिक करना है एंड देन क्लिक ओन तो यह तुमारी सर्कुलर भीम सागे दिखने रिये तो ऐसे स्क्रोल करके देख सक यह वह यूज में ले ले लेना तो कंट्रोल प्लस सी टैप करना एंड देन कंट्रोल प्लस वी तो पेस्ट का जाएगा तो फेस्ट का उप्सन हमको कितने मिटर उपर इसको पेस्ट करना है तो हमारा है था यहां से लेकर यहां तक हाइट मिटर रखा तो वाइड आरेस में एट देना है अगर हमको उपर पेस्ट करना है तो प्लस का एट रखना है नीचे पेस्ट करना है तो मानस का एट तो नेगेटिव पोजिटिव का वैल्यू जैसे डिसाइड करना है अगर उपर देना है तो प्लस में लेना नीचे पेस्ट करना है तो मानस में लेना है फिर हमक तो अभी model ready है, तो properties assign करते हैं, जो भी हमारे plates नहीं है, doms, worms, जितने भी columns है, beams है, सब्सक्राइब चौन करते हैं, क्योंकि अभी है सारे elements, land element है, 3D rental mode भी देख सुथे हैं, कोई thickness नहीं है, plates की, ना PMs के पास कोई size है, ना columns के पास, तो properties भी जाएंगे, और define पर जाने है, circular हम ले ले लेते हैं, जितने भी columns है, circular procession ले ले लेते हैं, diameter 1 meter ले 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 लेते हैं, columns के size जो बड़े होते हैं, water tank ले ले ले, फिर add पर click करना है, फिर rectangular हम beams के ले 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 लेते हैं, 0.7, yd हमारा vertical direction है, तो yd हम जो dab तो ज्यादा रखी जाती है, bit तो dab कम ले ले लेते हैं, 0.95 के approach, और जो इसका width है, वो ले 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 ले, 0.75 के approach, फिर add पर click करना है, close, beams के लिए ये size है, columns के लिए ये, अब plates के लिए लेना है, तो plates के लिए thickness पर click करना है, जितने भी plates से उनके लिए 0.200 mm के हम लेके चलते हैं, 200 mm के थिकने से, तो meter में उदाएगा 0.2, add पर click करना, close, अब जो हमारे plates है, उसको assign करना है, तो plates में हम क्या करेंगे, assign to view, assign to view क्लिक करेंगे, तो जितने भी view में जितने भी plates आ रहे हैं, उन सभी पर ये 7.87, मतलब 0.2 meter की जो dimension वो assign हो रहेगी, तो assign to view, फहले property पर click करना, फिर assign to view, पर click करके, yes, तो आदेख सकते हैं, जितने भी columns है, जितने भी plate से, उन पर assign होगा, 200 mm की ठीकने से, अब जितने भी हमारे beams से उन पर देना है, तो rectangular की property पर click करा, click करने के बाद, हमको जितने भी beams से, bottom से लेगे top तक, सब पर ये property assign करना है, तो select करने का type होता है, तो select करके, हमको click करना है, geometry में उपर दिया हुआ है, parallel to xz plane, because the beams are parallel to the xz plane, all the beams, जितने भी beams हो, स्वारी parallel है, xz plane की, तो geometry select करने के लिए हम select गए, geometry में जाके देखना, parallel to xz plane तो click करना, फिर हमको y के range decide करने है, तो जिरो से लेकर, पचास मिटर तक ले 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 थे हैं, जो पचास मिटर से उपर हमारे उपको से structure भी नहीं, तो ok पर click करना, तो जितने भी beams हैं, वो सारे select हो जाएंगे, तो अब यहां पर option भी आजाएगा, अपने आप assign to selector beams, इस पर click करना, and then yes, अब हमारे रहेगे columns, तो columns के लिए same, जितने भी y direction के parallel हैं, तो beams उटाने हैं, जो parallel है, जितने भी हैं, वो सारे columns हो जाएंगे, तो columns पर select करके, assign to selector beam पर click हो जाएगा, accordingly, assign पर click करके yes, तो अभी सारे property assign होगे, तो rendering view करने के लिए वोई, window पर right click, 3D rendering view, तो यह हमारा structure रहे है, तो अभी modeling ready है, अब material भी हम concrete दे देते हैं, material पर गए, concrete लिया, तो पहले से assign होगे, तो इस पर double tap करेंगे, तो इस concrete property बताएगा सारी, तो हम concrete की ले लेते हैं compressive strength, 40 MP, 40, 00, 00, okay पर click करना, अब हम जाते हैं specification, तो specification कुछ देना नहीं है, supports पर गड़े, और हमने fix support एक create करा, create, fixed पर click है, इसको add, अब हम इसको delete कर देता हूं, दूसरा तरीका सिखाते हूं, इसको create करनेगा, यह उपर भी आता है, fixed का option आएगा, fix support, तो इस पर click करके भी सीधा इसको add कर सकते हैं, फिर support पर click करना, अब इसको assign करना है, bottom के जितने भी node, तो इस पर पहले click करना, property पे support type भी, फिर bottom के ऐसे cursor से इसको select करना है, सारे bottom nodes के, फिर assign to selected nodes, and then assign, click on yes, तो इस supports पर assign होगा, तो सारे fix support होगा, तो यहां तक हमारा supports और सारे, जो हमारे geometry का जितना भी modeling का part तो रेडी है, अब हमको देना है loads, तो loads का हम अगले वीडियो में देखते हैं, अभी यहां तब का सभी अच्छे से कर ले practice, water tank का model करा था radio, beings column से property assign करना, material and supports, यह सारे चीज़े assign होची है, तो आज हम देखने है loading part, तो loading कैसे assign करते हैं, एक water tank का, तो पहले हम जाएंगे definitions को, सबसे पहले हम देंगे sysmi definition, तो इस पे click करके add करना है, फिर हमको code select करना है, हमारा code है, is 1893 part 1 2016, इस पे click करना है, click on generate, जनरेट को जानगे बाद हमें कुछ parameter से इसको insert करना है, तो city जो भी है, city भी ले सकते हो, अगर zone है, पास zone है, कोई सभी 5 में से कोई सभी zone ले सकते हो, तो अभी हम city के accordance में, जो zone factor हो रसाइन करते है, तो city में जाकर, जो भी हमारे city की location है, डैली ले ले जाएक जाम करते हो, और जो response reduction factor है, तो हमारे तो building का type है, तो water tank है हमारे पास तो water tank के लिए हम ले लेते हैं, की building है, with RC structural board, building with ordinary RC structural board, यह जैसे तो क्योंकि जो board उपर का part है, दो आम और सार अभी पार है, तो सारे इसी रेंडर आएगा, यह option भी है, RC OMRF तो यह जादा बैटर option है, जो बाइए, RC C yhtreaga,ada space, контр vals, and then OMRF connections थो भी हमारे OMRF रेंगी, ordinary moment resistance frame in the frame भी और जो goal से भी RC C structural goals उसके बाद, response factor, important building, all other building, तो भी लेते हैं तो बाइए, all other building तो भी all other building लेते हैं छिन्डा, soil-ka-tech medium लेते हैं, and same यहां पर, building with RC C structural goals रिश्पली का सप्तो है, ये जर्णेयर होगा और से परद अब सब्सक्राइब करने कशों, इसके पार्ट इंपैर्ट होगा सब्सक्राइब сделक युथ आपने कि अब परपेटिस पर इंप बाधू वाड़ियर चीफितने ले ना पड़ेगा तो सब्सक्राइब करने ना पदेंगा फिर हम गए हमारे लोड के इस डिटेल के अंगर तो हम पहले देते हैं इस पर करने के बाद एड़ करना लोडिंग टाइप सिस्मिक एड्ज होरिजोंटल डायरेक्शन में नेम टाइटल देतेंगे सिस्मिक एक्षट्र एक्षट्र टाइसि को क्लिक करके एड़ करना को यहां पर हमको systemic load भी जाना है और x direction के लिए factor 1 लेना है और इसको add कर देंगे close ऐसे z direction के तर से add करने के सिस्मिक में जाना है सिस्मिक में जाना के बाद z direction में factor 1 add close इसके बाद अभी हमारा जो अर्थकोई को लोड़ा हुआ हमने apply कर दिये इसके बाद हमको assign करना है wind load, dead load, live load इतने भी सारी wind load हमने select करा तो wind definition हमको पहले define करना पड़ेगा कि कितने कितने add पर हमारा कितना कितना wind intensity है तो इसके लिए हमको wind definition पर click करके add करना है यहां पर type 1 दे देंगे और तो हमारा code 8 75 part 3 इस पर click करके add and then close तो type 1 पर click करके add करना है अब यह code अपने आप आ रहे है अगर तुम चाहँ तो intensity को तो हमारे custom value का code दे सकते है तो अभी मैं custom ले लेता हूं कि यह हम calculate कर सत्यार सकोड से तो Excel Suite में पहले calculate कर लेंगे कि कितना कितनी add पर कितना कितना load आ रहे है तो मैं माल लेता हूं कि पोरी uniform height पर जितने भी हमारी height है 0 meter से लेके 15 meter 15, 30 meter 45 meter 60 meter 75 meter 90 meter तक ले लेता है तो जो हमार intensity है हम माल लेते ही 1.5 kN per meter सब जगर इसका दूसरा तरीका है मैं इनको बताता हूं कैसे करते है 1.5 हम एक्जामपल के लिए 1.5 ले लेता है 1.5 kN per meter intensity है तो इसको अगर हम add करेंगे तो यह add हो चुक है फिर close करना है तो यह intensity हमारी आगए जमने इन्पुट करेंगे दूसरा तरीका है कि हम generate भी कर सकते हैं इसको delete करके type करना पर दुबारा जाना add करना फिर हमको जाना है जैसे हमने अर्थ को अगलोड जन्रेट कराते हैं तो common हमको port जूचेगा हमारे बिल्डिंग का type structure का type वह हमारा है free wall and hoarding इसका अगर structure देखना है तो इसमें जाना second option यह तुमको दिल जाया हो तो तो हमारे नीचे column से उपर एक अपना बिल्कुल जुट की structure है पूरा श्लेंडर कर ले तो वह एक ओडिंगी तरह ही तो common पर जाकर हमारे automatic हाइट डेल लेगा हाइट इंटरवल तुम 5 मेंटर है कोई दिलकत नहीं city हम चूज कर सकते है city हम दैली ले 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 था हूँ पहले लिया हम अपको एक लोड के लिए तो यह ओल्रेड़ी कोड़ी अकोड़ी अकोड़ी 50 मेंटर पर सेकंड इसकी बेसिक कोई इस्पीड अपने आप ले ले लेगा टोपोग्राफिक वेक्टर चेंज करना चाहत उपर सकते हैं class of the structure temporary है, low है, others है custom है, तो हम others पर क्लिक कर लेते हैं यह जनरल विल्डिंग रफ होगो train category हम फूब ले लेते हैं and इसके बाद जाना है free standing diamonds नहीं according भी खुब ले लेगा vertical direction भी ले लेगा और structural height अब हमको देने की height कितना कितना है capital H 34.329 total height यह automatic ले लेगा width 16 meter है automatic consider कर लेगा हमको देने S dash और H तो H अपना है जो water column जहां पर हमारा water रहेगा water tank जाने यह height तो उसको लेने के लिए तो अभी इसको अठा निसकते हैं तो इसको पहले प्रोस कर लेगा ऐसे भी आद है 20 meter का यह जो columns का height और 20 meter था तो S dash की value होदा है 20 जहां पर पूचेगा हमसे ice dash कितना देना कस्टम टे क्लिक करके here ice dash height above ground तो ice dash होदाएगा हमारा 20 meter और जो H है वो इसमें से coefficient at the code calculation design wind speed wind pressure यह coefficient से सारे code में दियोगा है 875 example के लिए 0.9 इसको ले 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 थे तो जिल्ली के लिए यही factors है 0.9 and then 0.9 अभी मेरे यहां जो नीच से है वो OK का option नहीं आ रहा तो मैं double enter करूंगा तो अपने आप values ले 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 किसी के अगर OK का option नहीं आए नीच से तो double tap करना अपने आप वो values ले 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 लेगा तो 0 meter, 5 meter हर 5 meter के interval पर intensity निकाल लेगा हमने 1.5 ले सकते हैं तो कोई दिक्का नहीं अगर पता हो तो ले लो अगर generate करने कोई need है तो generate भी कर सकते हैं इसके बाद इस पर add पर click करना exposure coefficient देना मत close कर देना तो intensity होगी तो अब हम इस पर intensity देंगे तो wind load अब बाद में apply करते हैं पहले इस पर dead load लाव load apply करते हैं तो dead load के लिए load case डिटेल में करें add करा third number पर हमने दिया dead load DL enter fourth अब आये लाव द्बलाब double L enter next अब आये wind load x mix and then wind load enter and then close करना कद अड़े अबर तो करना है कwegen करना और देटे यह its के इसके बाद अब देथे हैं लाइडेव добр धार लाव के उब दर राएगा हमारा इडर्स टिंट्र ड़ाव लोड में जितना बी अंतर जितना फिल्ड का स्ट्रक्चर राएं जो इन प्लैंट वाइं फॉर्ट से निलेगा टा के अंदर लेट लोड में गए तो आइडर स्टेटिक का ओप्शन आए लिए इसमें को पहले प्लेट से चूज करने पड़ेगी यह सारी वैल्वी जो सबसे पहले हमको सलेक्ट प्लेट प्लेट पर गए हम चाहे फिर हमको सलेट करने पड़ेगी करसर से तो सलेक्ट में जाए अखित गया हुआ है यह मैं यह प्लेट सा रही है भर आप важ में इसमेटर इंपर युदे हो उपर लॉक्स करने थार्यद दडान यह करने तो गलोबल एक्सिज इससो फार जो और ऊब एमार जो हाइट में युस्ट पर मिटर क्यों और हैट अमारा है टो जो वार्टर प्रेसर आएगा नीचे बोटम पर वो दाएगा टैने इंटु एट 80 मिटर 80 किलोनुटर पर मिटर स्कार तो डबलुवन का वैल्ली होग है 80 किलोनुटर पर मिटर स्कार और 0 से स्टाट प्रेसर अलोंग दा यह जो प्लेट है उसके आउटर सैड़ को डिनोट करेगा तो रखेर लोकल जैट रखेर है इसके वाद इसके अपर क्लिक करना अब इसके में अब इसके अब नोड दे सकते हैं यह लोड अभी पस्ट पर किलिक करके अभी कुम को जादा दिखा ही नहीं दे रहा तो एक और जीरो करके इसको मौरिजा करोगे की प्रेशर बिदा है यूचेंज कर लेना यहां से यूपर गेश तो यह तुमारा वाटर प्रेशर है हुआ है यह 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 चैनल लेकर यहां तो पूरी शर्पेश को इसका त्म भी दे सकते हो वार्टर प्रेशर कटाई है के या दो एक प्रिट तो आपने का पिशी कुछी का सब्सक्राइब विंडो को सब्सक्राइब में देसे वाइब लिप्स के लिक करो सब्सक्राइब पर इन च तो इसके बाद ये मारा भी इन प्लेट से में लगा जिए उसके बाद हमको बोटम जो तो हम माल लेते हैं कि नीचे वाले की हाइटम दे लेते हैं अभी केल्पर कंडिक दरोग में सीधा जोमेटर में जाकर भी निकाल सकते आए जोमेटर में गए और सेलेक्ट में जाकर नोड पर सब्सक्राइब तो यह हमारे दिखा रहा है और यह है 23 में इसे यहां से लेकर हाईट अब तो टोटल यहां से लेकर यहां तक हो दाएगा है एट पिलस त्री इसकाल तो 11 मेंटर के जो वाटर प्रेशर है वो इन प्लेटों पर आया तो जो बोटम की जिन्दीवी प्लेट हैं उन पर हम वाटर प्रेसर हो जाएगा वाटर देंसिती और 11 में अटम तो 110 किलो नुटर पर मिटर क्यूब का वाटर प्रेसर आएगा पोटम इलेट्स का मुंप ज़ते हैं, तो उसके लिए लोडिंग वापिस हम ने भूई लोड में गई, अड़ करा अरफ वापिस छेट लोड में जाना है , अब अबढ़ा दो जाए हम चाहें तो तो जो फ्लोर लोड है वो भी दे सकते हैं फ्लोर लोड या फिर एरिया लोड में हम ले लेता है 1-1-0 माइनस का लेना है क्योंकि नीचे भी बार गे तरफ जाना चाहिए नेगेटिव या फिर प्लेट में गए तो प्रेसर और फूट प्लेट इसका भी अप्सन आते हैं तो बहुत सार तरीकर कोईसा भी लेता है तो प्रेसर और फूट ले लिया इंटेंसिटी हमने ले लिए 1-1-0 एक सदस किलोनुट हर मेटर स्पार लोकल जाय डारेक्शन बताई दिया प्लेन के आउट साइड इसको एड़ करें है तो अभी हमने इसको तसायन किया तो इसपे कि प्लेट के हमको लगा देना है 1-1-0 तो असेंटी सेलेक्टर प्लेट को किलिक करेंगे तो असेंट करेंगे यस तो बोटम को इसनी प्लेट है उन सब पे ग्लोबल जाय टारेक्शन में आगे तो हमारा लाव लोड कंपीट है अब हम देते हैं विंट इन एक्स टारेक्शन कि अधे आड किया कि एड करणे के बार हमने दिया इन एक्स टारेक्श दे लागल के गए है इस अधे और रया हाय गतुक्क है हैं था अाग अधे हवाह धंक छORD कि कर पाख एड ज़सेया टारेक्ट है यस पर दिखा़ देना मौसके हो का लृंस है इस पर दिखाई देए और हमको यहाँ पर जो है open structure है जिस पर double click करके open structure पर click करके modify करना है तो अभी यह जितना भी load को सब walls पर दिखाई देए जो walls से column करना है because this is the open structure blow का water temp goal और जो उपर के जितना भी structure है उन सभी प्लेट load apply करना है तो wind load assign करने के लिए हमको wind intensity पताओना चाहिए तो wind intensity हमारा 1.26, 1.6 तो top top to 1.6 है तो हम 1.6 माल लेते हैं max value ले लेते हैं तो हम गई loading पे wind load के अंदर हमको wind xp assign करके add करना है और pressure देना है उनको x direction के अंदर तो हम floor load लेंगो plate load full plate भी लगाना है इन x direction लोकल नहीं लेना है global x लेना है global x direction में लगाना है और जो pressure है वो हमार है 1.6 kN per meter इसको add कर देंगे अब इसको assign करना है अभी हमको यह अलग से बनाने की जरुत क्यों पड़ी यह मह समझा रहता है क्योंकि जब हम इस पर click करें तो यह जो load है यह जिर्फ इन पर apply हो रहा है पोलंग पर और यहां पर बीम से उन पर और यहां पर बीम की थी उस पर बाकि प्लेट्स पर कहीं नहीं हो रहा तो प्लेट्स पर भी हमको load तो आना चाहिए वेंड में तो इसके लिए दूसा दरिगा है कि हम wind load को assign कर लिए अलग से plate pressure बनाकर इन सभी plates पर assign करेंगे और डायरेक्सिन हम global x पर लिए एक्स टायरेक्सिन के अंदर दे रहे हैं तो global x के अंदर हमको यह assign करेंगे तो इस पर कलिक करेंगे फिर हमको यह जितने भी plate है side में सबको select करना पड़ेगा तो उसके लिए हम select कर गए plate का सर्योज ने लिया और यहां से लिकार यहां तक यह plate है और जो side की plate है सामझे वह भी select करना है control दबा के रखना है control दबा के रखना है इसके लिए कि अगर control दबा के रखना है तो यह plate अट जाएंगे control दबा के select करना है इन दोनो प्लेटो को select कर लेगा तो यहां से तुम तो यह सारे plate select होते होगी दिख जाएंगी यह ओगई यह ओगई दो प्लेटे यह बच्ची control रहे लिए अपिस को दुबारा select करना पड़ेगा व्यू में जाए फ्रेंट व्यू लेंगे पहले इन पर असायन कर देते हैं इनको अब इमको इन पर देना है तो ऐसे सिल्ट करने है चाहिए और रोटेट करेंगे सब अब इले मारे हो बेक्त रहे प्लेट जाही है को पुत पिलेक्स पलेटु सब इंहेंग जता है गारी हए पेखे सेम काम ऑपको जई कीझ करना है ये अम देख सकते हican करके जितनी भी प्लेटे है जिए आहले है में और जितनी भी प्लेटे है अंग सब्सक्राइय कि ऑया हजशन कि एक प्लेटे भी जाया है रिवलोग जान्य हारा है अगयद कंड़ा ये var तो यह अब इन प्लेटों के लग गया दियो चैन्ज कर लेते हैं यह जोरा यह यह उपर है एक्स आउट वर्ड अप्लेण और जैड रहे से तो इसके बाद हमको करना वह प्लेट लेट के लिए प्लेट के लिए डिया एड जैड डियरक्स में किलिक करती इसमें देना कड़ेगा लोड प्रेशर उन फुल फुल प्लेट वन पॉंट सिट्स इस पार अमको देना ट्लोबल जैड इसको पड़ लेंगी एड ग्लोब को भी सेलेट करने हैं एतने होगए तो उनको सरद करती इसेंड वह प्लेट पर क्लिक करती है और नेचे की प्लेट पर देना है क्लिक करेंगे कंट्रोल दबाकर राइट क्लिक से ग्यू चेंज करेंगे तो ये रियम अलब जैड अर्छ करें दसे जाएंगे अलब तो ये रियमारे जैड आरंस अनने जी है प्लस के होगए तो बाकी दो ले सकते हो सेम पिलस X के लिए तो समस्स्मार गप्लस मानस यह के लिए सकते हो और समस्समार अब पैटल सेम है x के लिए करना है तो हुझ के आगा एड़ करेंगी Maar Ele Halo Windows में देख σिसके जिस्यंदने तो फॉरी इस बार x में फेक्टर लेला है –1-1 फो कि लिए at group in structure को मैन Congili Дेन तो x में रखके माइनlichesbourg tänd ले लेगा यह गनीज करेंगी close same minus z के लिए minus z के लिए गौर बंडिलोर में जायें जाएंग जाएंग लिए z के लिए minus 1 और Y range 4 add and then close तो इसनो पिज़ उपन इसलोड तो इस पिजी करेंगे लिए तो यह आशी हो है तो इस पिजी जाएंगो जाएंगे.. फिर वोई माइनस एक अंदर अबको इंटेंसिटीव पता ही है माइन 1.6 है तो सेम इस साइड की तो प्लेट है नेगेटिव साइड उन पर भी असाइन करना हुड़े तो माइनस एक्स में दाने के लिए विंड लोड पे सेलेक्ट करना लेक्त करने करने के लिए माइनस का 1.6 वे इंसर थेंगी थे माइनस एक्स में लिए सेम इसमें मा इक्स एक्स तो अस्ःका Haben है इंड यह तो मिलोबल ओन इसमीं देने के लिए दोबल जैड के अंदर माइनस 1.6 इसको भी एड़ कर लिए है और फिर इंको सायन करने है उनी प्लेट सो पर तो अभी हमारा हाथ जैड डिर्क्स में ये प्लेटे दिखाए दे लिए तो माइनस जैड अमको इस चैड लगाना पड़ेगा इस चैड लगाने के लिए हमको प्ल प्लेटे सेलेक्ट करने पड़ेगा तो प्रोपरिटी को सलेट करके माइनस जैड वाले में विंड लोड माइनस जैड वाले में इस प्रोपरिटी को सलेक्ट करना है लोड को और राइट साड वालो पे चूज करना है इन पर हो गया तो इन पर पहल असायन को सलेक्ट करके यह प्र बोटम प्लेट से असे सेलेक करने कंट्रोल प्रेस करके और राइट करसर से मूझ करके बागी प्लेट से लेने के इसके पीछे की तो यह हमारे प्लेट सोगे सारे माइनस जैड के लिए तो इनको भी असेलेक के लिए तो अभी व्यूचेंज करते हैं पर इनको विंड लोड देखते हैं सारा तो माइनस जैड के अंतर यह विंटल लग रहा है राइड़ फेस की इतने भी ब्लेट से इन्टेंसिटी माइनस और फॉल्स तो इस साड में अरो दिखाई देरहें अगर प्लस का लेंगे तो प्लस आरे पर क्लिक करेंगे तो इस साड आरो दिखाई देगों माइनस करेंगे तो माइनस तरफ सो करेंगे ऐसे सेम एक्स के लिए करने तो व्यू चेंज करा एक्स अपने को दिखना चाहिए तो फ्रंट वी था तो फ्रंट वी में तो प्लस एक्स वाड़ा है जो माय मेर इन प्लेटों प्लेटों सब्सक्राइब करते हैं भूरुंको इस उप्लेट पर निलिए नस वागें सब्सक्राइब मुआ करा अपर संग तो सब्स often बद्सक्रारी सेट इस सलेंम यांक जब्सक्त कर्णी है तो अभी सारे लोड हमारे कंप्रेट है वेंड लोड के सब कर सब तक है अगर तो लोड कोंबियेंशन करेंगे यहां पर आते है बिफाइन कोंबिनेशन या तो फिक्तर हम पुद कुछ गैकर ले करék सकते हैं या पिर auto load combinations का भी है तो core select करना है IS 456 table number RCC table RCC code generate load पे click करेंगे तो automatic generate कर लेंगे तो इनको अब add कर लेंगे तो add पे click कर लेंगे इनको अब add कर लेंगे तो इस सारे load combinations इनके factor दिखा देगा उसके बाद हम analysis पर गए तो define command पर जाने click on out all पर click करके squad कर लें and then click on run analysis save हमारे results आजएगे कि हमारे analysis में क्या problem है तो हमारे फॉर वर्णिंग्स है एरर बिल्कुल नहीं आने साहिए वर्णिंग में कोई दिकत नहीं है फिर paper check कर लेंगे त्री नोर्स और फॉर्ड वर्णिंग्स तो यह हमारी output file आती है व्यूटू output file पर click करोगे और done पर click करोगे तो output file आएगी उसमें यह warning से तो यह important नहीं है इन warning से कोई दिकत नहीं है तो यह रहने देते हैं ओबी बेंपे double tap करेंगी तो यह property दिखाएगा geometry loading वोंपॉंपॉंप से उस दुपतर shear bending सब कुछ दिखाते हैं shear force देखना हूँ, selection type किसकी वजर से देखना है तो हम टाइप ले शपने इतना सारे load combination है, loads dead load, nav load भैंडिंग जारन डार्स में देखना हैं młody cioè ये दारस्वेनाु टार्स ये में द। और जल्स कर्णाह बेखना हैं सब तो दि इखांता हैं हैं डिक्लेक्सम भी क्रानों ये में जार में इसलबी दिस्टेंस ब् mamлуy अलिए पाट रही है जिसां पाट और दिस अगले वीड्यों थे